लीलावती क्लासेस की तरफ से हम आपका वार्म वेलकम करते हैं और लीलावती क्लासेस हिंदी की श्रृंखला में आज कारक पर केंद्रित है। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं कारक। फ्रेंड्स, आप ये देखिएगा जो कारक है ना वो बहुत ज़रूरी है। समास बिना कारक के समझ में नहीं आता और वाक्य का जब पूरा अर्थ निकलना होता है तो उसमें कारकों का बहुत योगदान होता है। कारक हिंदी में क्या है, देखिए कारक अगर अंग्रेजी की बात करें इसे केस कहते हैं। कारक को अगर अंग्रेजी में करें तो क्या बोलते हैं, case. Nominative case, subjective case, objective case, possessive case, इसी तरह से कारक है। हर व्याकरण में कारक होता है। तो हम हिंदी एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी परीक्षा में एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कारक से लेके, उस पर कॉन्सेंट्रेट करते हुए कारक को समझते हैं। देखिए, जब कारक की बात होती है तो कारक संज्ञा और सर्वनाम का शब्द रूप है जो वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संज्ञा और सर्वनाम का संबंध बताता है। फिर से मैं कह रहा हूं, बहुत सीधे और सरल शब्दों में आपसे कोई पूछे कारक क्या है, केस क्या है, तो आप सीधे बताएंगे संज्ञा और सर्वनाम का वाक्य के अन्य शब्दों के साथ क्या संबंध है। अगर हम इसका निरूपण करें तो उसे हम क्या बोलेंगे, कारक। जैसे देखिए, राम सीता रावण युद्ध किया, रावण सीता राम युद्ध किया, सीता राम रावण युद्ध किया। शब्द देखिए उतने ही हैं तीनों वाक्य में, लेकिन मैं यहाँ कारक जोड़ रहा हूं। राम ने सीता के लिए रावण से युद्ध किया। अगर राम ने ना लिखूं तो किसने युद्ध किया और किससे युद्ध किया ये पता ना होगा, लेकिन अगर मैं कहूं राम ने सीता के लिए रावण से युद्ध किया, तो अब क्रिया से संज्ञा का संबंध क्लियर है। किसने युद्ध किया, राम ने। किससे युद्ध किया, रावण से। किसके लिए युद्ध किया, सीता के लिए। तो कारक क्रिया से संज्ञा और सर्वनाम का संबंध बताता है। बहुत स्पष्ट आपको समझा रहा हूं। कारक क्रिया से संज्ञा और सर्वनाम का क्या संबंध है उसको ये डिनोट करता है। रावण ने सीता के लिए राम से युद्ध किया। अब युद्ध करने वाला दूसरे वाक्य में कौन हो गया, रावण। उसने किससे युद्ध किया, राम से। और किसके लिए युद्ध किया, सीता के लिए। फिर सीता ने राम के लिए रावण से युद्ध किया। देखिए क्रिया एक ही है और संज्ञा भी है, लेकिन अगर हम कारक बदल दे रहे हैं तो युद्ध करने वाला बदल जा रहा है। सीता ने राम के लिए रावण से युद्ध किया, कारक ने अर्थ बदल दिया। तो इस वाक्य में जब हम ने, के लिए और से लगाते हैं तो संज्ञा का क्रिया के साथ संबंध बदल जाता है। इसी को हम कारक कहते हैं। देन देखिए, अब सीधी बात, संज्ञा सर्वनाम का क्रिया से संबंध बताना है कि क्रिया को करने वाला कौन है, क्रिया का फल किस पे पड़ता है। तो संज्ञा और सर्वनाम का क्रिया के साथ वाक्य के अन्य शब्दों के साथ क्या संबंध है उसे हम क्या बोलते हैं, कारक। देखिए यहाँ कारक, राम ने राम ने युद्ध किया। युद्ध किसने किया? राम ने। किससे किया? रावण से। किसके लिए युद्ध किया? सीता के लिए। तो ये जो ने, के लिए, से हैं, ये क्या है? कारक हैं। अगर हम ने, के लिए और से को वाक्य से निकाल दें तो राम सीता रावण युद्ध किया आएगा और हम ये नहीं समझ पाएंगे कि क्रिया को करने वाला कौन है, क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ता है और किसने किससे युद्ध किया। तो ये ने, के लिए, से क्या है? कारक चिन्ह है। तो उम्मीद है अब आपको कारक क्या है ये समझ में आ गया होगा। देखिए मैं फिर से दोहरा रहा हूं, राम ने सीता के लिए रावण से युद्ध किया, तो ये कारक चिन्ह क्लियर है। Then after हम बात करते हैं कारक के भेद। अलग-अलग ग्रामर में अलग-अलग होता है, लेकिन हिंदी में कारक की भेदों की संख्या जो है वो आठ है। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। फिर से मैं बोल रहा हूं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। इनको एक एक करके हम समझेंगे कैसे होता है। पहले हम देखें विभक्ति क्या है। जो कारक है ना, वो एक चिन्ह के साथ आते हैं। कारकों की स्पष्टता के लिए संज्ञा और सर्वनाम के साथ जो प्रत्यय लगाए जाते हैं, ध्यान दीजिएगा, कारकों को स्पष्ट करने के लिए संज्ञा और सर्वनाम के साथ जो प्रत्यय लगाए जाते हैं उन्हें हम विभक्ति या परसर्ग कहते हैं। अगर आपसे पूछे परसर्ग क्या है, विभक्ति क्या है, तो संज्ञा और सर्वनाम के साथ जो प्रत्यय आते हैं जो कारकों को स्पष्ट करते हैं कि ये कर्ता कारक हैं कि कर्म कारक हैं कि अपादान कारक हैं, उनको हम विभक्ति या परसर्ग करते हैं। और इनका एक चिन्ह भी होता है, कारकों के विभक्ति चिन्ह भी होते हैं। तो परसर्ग क्लियर हो गया और विभक्ति क्लियर हो गई। Then कुछ विभक्तियां सर्वनाम के साथ मिल जाती हैं। आप बड़े ध्यान से देखिएगा, कुछ विभक्तियां सर्वनाम के साथ मिल जाती हैं। जैसे उस सर्वनाम है, संज्ञा के बदले में आया है, उस से, और इसे हमने कंबाइन करके क्या कर दिया, उसे। फिर उनको कंबाइन करके क्या कर दिया, उन्हें। उन्हें का मतलब उनको, उसे बोला जाए तो हम क्या समझेंगे, उससे। तुम रे लिए तो क्या बन गया, तुम्हारे लिए। मैं रे लिए तो क्या बन गया, मेरे लिए। तो ये विभक्तियां के लिए जो है ना, के लिए, के लिए, ये देखिए मिल गई हैं। तो मैं, मैं रे लिए तो क्या हो गया, मेरे लिए। तो कुछ विभक्तियां सर्वनाम के साथ मर्ज हो जाती हैं, इनको आप ध्यान दीजिएगा। Then after हम पढ़ने जा रहे हैं कारक के विभक्ति चिन्ह, और इसी टेबल में मैं आपको पूरी तरह से कारक क्या होता है और कारक के प्रकार सारा का सारा समझा दूंगा। So give your ears to me, आप ध्यान से हमें सुने और देखें कि मैं कहाँ कहाँ अपने को फोकस कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, कारक, ये सात प्रकार के कारक हो गए, कर्ता कारक, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। देखिए कारक क्या है, जो क्रिया के साथ संज्ञा और सर्वनाम का संबंध किसके साथ स्थापित करेंगे, क्रिया के साथ। अनफॉरगेटेबल, आप भूलिएगा मत, कारक कर्ता चाहे कर्म करण कुछ भी हो, कारक का काम है संज्ञा और सर्वनाम का क्रिया के साथ संबंध बताना।
क्रिया को करने वाला क्या कहलाएगा? कर्ता। क्रिया को करने वाला क्या कहलाएगा? कर्ता। राम ने कहा, तो कहने का काम किसने किया? राम ने, तो राम क्या हो गया? कर्ता। तो जो क्रिया को करे वो क्या कहलाएगा? कर्ता। और इसका चिन्ह क्या होगा? ने। याद रखिएगा, एक सामान्य चिन्ह है, ये विशिष्टता आपको नहीं याद करना, एक सामान्य लक्षण है। कर्ता का चिन्ह क्या होगा? कर्ता ने। और विभक्ति क्या होगी? प्रथमा विभक्ति, द्वितीय विभक्ति, तृतीया, यह अंकों के आधार पर है, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन अष्टमी। तो जो क्रिया को करे वो संज्ञा और सर्वनाम जो क्रिया को करे उसे क्या बोलेंगे? कर्ता। और इसका लक्षण क्या है? राम ने कहा, मैंने खाया। देखिए ने आया ना। दूसरा, जिस पर क्रिया का फल या प्रभाव पड़े, जिस पर क्रिया का फल या प्रभाव पड़े उसे हम क्या बोलते हैं? कर्म कारक। क्रिया का फल या प्रभाव जिस पर पड़ेगा उसको हम क्या बोलेंगे? कर्म कारक। यह है को। कर्म कारक का क्या है चिन्ह? क्या है? को। अभी हम उदाहरण देखेंगे। देखिए, जिस साधन से क्रिया की जाए, क्रिया जिस साधन से की जाए, जहाज से, डंडे से, कलम से, ये क्या है? साधन है ना। तो जिस साधन से क्रिया की जाए उसे करण कारक कहते हैं। जिसके लिए क्रिया की जाए उसे संप्रदान कहते हैं। जैसे रमेश ने माँ के लिए साड़ी खरीदी, तो आ गया ना, किसके लिए साड़ी खरीदी? माँ के लिए। तो जिसके लिए क्रिया की जाए उसे हम क्या बोलते हैं? संप्रदान। याद रखिएगा, सब में क्रिया है। जो क्रिया करे कर्ता, क्रिया का फल जिस पर पड़े कर्म, क्रिया करने का साधन करण, जिसके लिए क्रिया की जाए संप्रदान। क्रिया से अलगाव, क्रिया से अलगाव क्या है? अपादान। और जो संबंध, एक शब्द का दूसरे के साथ संबंध जोड़े वो क्या है? संबंध कारक। क्रिया करने का स्थान, ये क्या हो गया? अधिकरण। और जब किसी को पुकारा जाए तो संबोधन। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, देखिए से द्वारा या के द्वारा, करण से के द्वारा, और भी हैं, संप्रदान को के लिए, को के लिए, अपादान से अलग, संबंध का की के का मतलब देखिए आपका, रारी रे का मतलब तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे। फिर इसी तरह से ना नी ने आता है, अपना, अपनी, अपने, उसका, उसकी, उसके। आपके समझ में आ गया? काकी के का मतलब क्या है? उसका, उसकी, उसके, अपना, अपनी, अपने, तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे। अधिकरण क्रिया करने का स्थान में पर भीतर, भीतर भी, में पर भीतर बाहर, ये क्या है? क्रिया करने का स्थान। और संबोधन क्या है? हे, हो, अरे, जो ऐसे भी आप संबोधन करते हैं, ये संबोधन कारक चिन्ह लगा होता है। तो ये कारक और उनके विभक्ति चिन्ह है। सामान्य अर्थ में पहले प्रीफेस में आपको इन्हें याद करना होगा। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से, संबंध का की के, रारी रे नानी रे, अधिकरण में पर भीतर, संबोधन हे हो हरि, जैसा कि आपको छठवीं सातवीं आठवीं में टीचर ने याद कराया होगा। ये विभक्ति हैं, ये उनके चिन्ह हैं, ये उनके लक्षण हैं।
जो मैं फिर से दोहरा रहा हूं आपके लिए वो ये है कि कारक क्या है, संज्ञा और सर्वनाम का क्रिया के साथ जो संबंध स्थापित करे उस शब्द रूप को हम क्या बोलते हैं, कारक। अब इनके हम उदाहरण पढ़ेंगे। आप देखिए, श्याम खाता है, खाने की क्रिया कौन कर रहा है, श्याम। खाने की क्रिया श्याम, इसीलिए हो गया कर्ता कारक। लेकिन यहाँ चिन्ह नहीं है, कर्ता कारक का चिन्ह क्या था, ने, तो यहाँ ने का अभाव है, लेकिन फिर भी यहाँ कर्ता कारक है। श्याम खाता है, देखिए यह अकर्मक क्रिया है। इसी तरह से यहाँ ने नहीं आया, फिर भी क्रिया को करने वाला श्याम है, इसलिए कर्ता कारक है। अब मैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जहाँ जहाँ डिफिकल्टी आती है उसको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। कोई ज़रूरी नहीं है कि वहाँ कारक चिन्ह हो, फिर भी आपको पहचानना है कि कौन सा कारक है। तो प्रयोग के आधार पर और परिभाषा के आधार पर, फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिए, प्रयोग और परिभाषा के आधार पर अब ये निर्धारित करेंगे आप कि यहाँ कौन सा कारक है, या एक ही कारक चिन्ह ने दो में प्रयोग हो सकता है, एक ही कारक चिन्ह से दो में दो कारकों में प्रयोग हो सकता है, एक ही कारक चिन्ह को, को दो में प्रयोग हो सकता है। तो कैसे पहचानेंगे, परिभाषा स्पष्ट होनी चाहिए। श्याम ने मिठाई खाई है, खाने का काम कौन कर रहा है, श्याम, और इसके लिए क्या आ गया, ने। देखिए यहाँ ने नहीं है और यहाँ ने है, तो श्याम खाता है तो आपको परिभाषा पे जाना है, क्रिया को करने वाला क्या कर, कहलाता है, कर्ता। श्याम ने मिठाई खाई, ये चिन्ह के साथ है, ये बिना चिन्ह के साथ है, ये कर्ता कारक का चिन्ह है और इसमें कर्ता कारक का चिन्ह नहीं है। श्याम को खाना खाना चाहिए, अभी आपने पढ़ा कर्म को, श्याम को खाना खाना चाहिए, ये जो को है ना, ये कर्म कारक नहीं बता रहा है, क्योंकि कर्म कारक का मतलब क्या है, जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े, और जो क्रिया को करता है उसे क्या बोलते हैं, कर्ता कारक। तो श्याम को खाना खाना चाहिए, ये क्रिया करने वाला कौन है, श्याम। भले यहाँ को लगा है, लेकिन ये कर्म कारक न हो के क्या है, कर्ता कारक है। अब दूसरा एक उदाहरण देखिए, अंतर के साथ मैंने समझाया। श्याम आम खाता है, ये कर्म कारक है। खाने का प्रभाव आम पर है, जब श्याम खाने की क्रिया कौन कर रहा है, श्याम, इसलिए कर्ता हो गया। और खाने का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, आम पर, इसलिए ये कर्म हो गया। तो श्याम क्या खाता है, आम। खाने का प्रभाव आम पर पड़ता है, तो जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े वो कर्म कारक है। श्याम आम खाता है, ये बिना विभक्ति चिन्ह के कर्म कारक है। लेकिन श्याम आम को खाता है, अब को मिल गया, इस वाक्य में को नहीं है और यहाँ क्या है, को है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ को नहीं है और यहाँ क्या है, को है, और दोनों क्या है, कर्म कारक। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे और आपको पहचानना होगा, चिन्ह के भी और बिना चिन्ह के भी। श्याम ने पिता को बुलाया, देखिए ने क्या बता रहा है, बुलाने का काम श्याम ने, तो ने कर्ता कारक, और को बुलाया तो बुलाने का प्रभाव पिता पर, इसलिए हो गया कर्म कारक। तो यहाँ कर्ता और कर्म कारक दोनों हैं।
राम ने रावण को बाण से मारा। देखिए जो हाईलाइट किया है केवल करण कारक, किस साधन से मारने की क्रिया किससे की गई? बाण से, लाठी से, डंडे से, चाकू से, तलवार से, लेकिन यहाँ मारने की क्रिया किस साधन से की गई? बाण से, इसीलिए केवल एक हाईलाइट है। और बाण से अगर बोलेंगे तो क्रिया जिस साधन से की जाती है करण कारक। तो मैं बार बार ये कह रहा हूं कि आप परिभाषा जो मैंने अभी पीछे बताई है उस पर ध्यान दें और क्रिया से संबंध निकालें तो आप सही कर पाएंगे। Then after हम बात करते हैं सुनील को फल दो। को देखते ही लगेगा कर्म कारक, लेकिन यहाँ कर्म कारक नहीं है। सुनील को फल दो, देखिए फल देने का प्रभाव सुनील, देखिए फल दो, तो अगर यहाँ देने की भाव आ रही है तो हम इस वाक्य में का वाक्य का भाव क्या है आप देखिए, सुनील को फल दो, तो इसका मतलब सुनील के लिए फल दो। सुनील को फल दो को का अगर हम कर्म कारक लिखेंगे तो क्रिया का प्रभाव होना चाहिए, लेकिन यह ये क्या बोला रहा है, सुनील के लिए फल दो, तो ये को में क्या छिपा है, के लिए, इसलिए क्या हो गया, संप्रदान कारक। अब आप समझ रहे हैं परीक्षा में कठिनाई कहाँ है, को तो कर्म कारक का चिन्ह है, लेकिन यहाँ को का अर्थ क्या है, के लिए, इसीलिए आप वाक्य का भाव निकालिए और परिभाषा के साथ क्रिया से जोड़िए, तब जाके कारक क्लियर होगा। मैं बाजार को जा रहा हूं, को कर्म कारक का चिन्ह है, लेकिन यहाँ क्या है, संप्रदान कारक। पूरे वाक्य का भाव निकालिए, मैं बाजार के लिए जा रहा हूं, लेकिन ऐसा तो जनरली लिखा नहीं जाता कि मैं बाजार के लिए जा रहा हूं, तो क्या लिख दिया जाता है, मैं बाजार को जा रहा हूं। तो ये कर्म कारक ना होकर क्या हो जाता है, संप्रदान कारक। तो आप परिभाषा और भाव के आधार पर चलिएगा, चिन्ह के आधार पर नहीं। फिर रामू ब्राह्मण को दान देता है, देखिए तीनों में को है, लेकिन ये तीनों संप्रदान कारक है। रामू ब्राह्मण के लिए दान देता है, तो ये तीनों को जो है वो कर्म कारक न बताकर क्या बता रहे हैं, संप्रदान कारक। आम पेड़ से गिरा, क्रिया से अलगाव, अपादान कारक। यह बिमला का घर है, तो घर का संबंध किससे है, बिमला का। घर किसका, बिमला का, तो संबंध हो गया स्थापित ना। बिमला और घर में ये क्या है, अधिकार है, संबंध कारक अधिकार भी बताता है। तो यह बिमला का घर है, घर किसका है, बिमला का, तो संबंध कारक यह अधिकार भी बताता है। कमरे के अंदर क्या है, देखिए कमरे के भीतर क्या है, ठीक है ना। अब यहाँ कोई क्रिया नहीं है, कमरे के अंदर क्या है, कमरे के भीतर क्या है। लेकिन अगर मैं यही कह दूं कि कमरे के अंदर राम गया, कमरे के अंदर राम गया, तो अब अंदर क्या हो जाएगा, अधिकरण कारक। कमरे के अंदर राम गया। देख पानी के भीतर, मेढक पानी के भीतर कूदा, तो कूदने की क्रिया कहाँ हो रही है, पानी के भीतर। तो जो क्रिया करने का स्थान है वो क्या हो जाता है, अधिकरण, में पर भीतर, में पर भीतर। तो आप इस उदाहरण से समझ सकते हैं कि किस तरीके से चिन्ह तो कर्म का है लेकिन भाव क्या निकल रहा है। तो एक समस्या आती है, समस्या का निराकरण अब देखिए कैसे होता है। कर्म और संप्रदान कारक में अंतर।
अभी पिछली स्लाइड में आपने समस्या देखा था, कर्म और संप्रदान कारक में कैसे अंतर करें। देखिए कर्म का क्या है, को, कर्ता ने कर्म को, और संप्रदान क्या है, को के लिए, को यहां भी आ रहा है, को यहां भी आ रहा है, तो जिस को का अर्थ के लिए होगा वो संप्रदान हो जाएगा, और जिसमें क्रिया का फल कर्म पर पड़े और को आए वो क्या है, कर्म कारक हो जाएगा। कर्म कारक में क्रिया का प्रभाव या उसका फल कर्म पर पड़ता है, जबकि संप्रदान कारक में याद रखिएगा देने का भाव और उपकार का भाव होता है। इन दोनों में अंतर यही है, यहाँ क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ेगा और यहाँ देने का भाव या उपकार का भाव होता है। और दोनों के लिए हम क्या प्रयोग कर रहे हैं, कंबाइन को। एग्जाम में यही गलती होती है। सुनील ने सांप को मारा, तो मारने का प्रभाव सांप पर पड़ा ना, सुनील ने, तो ये हो गया क्या, कर्ता कारक, और मारने का प्रभाव किस पर, सांप को, तो ये को क्या हो गया, कर्म कारक। लेकिन रमेश ने रोगी को दवा दी, तो रमेश ने रोगी के लिए दवाई दी, रमेश ने, इस को का मतलब क्या है, के लिए, रमेश ने रोगी के लिए दवाई दी, तो ये जो ये वाला है को, ये क्या हो गया, संप्रदान, और ऊपर के दो हैं वो क्या है, वो क्या है, कर्म कारक। तो अब आप अंतर बड़े आसानी से समझ सकते हैं, तो ध्यान दीजिएगा कर्म और संप्रदान में अंतर। फिर उसके बाद हम आते हैं करण और अपादान में अंतर। यहाँ कारण है, आप शुद्ध कर लीजिएगा, करण कारक और अपादान कारक में अंतर। ठीक, करण कारक और अपादान कारक दोनों में एक ही परसर्ग और एक ही चिन्ह यूज होता है से, लेकिन अपादान में क्रिया से अलगाव और करण में क्रिया करने का साधन। देख रहे हैं ना, देख रहे हैं ना, यहाँ से यदि साधन दिखाता है तो करण कारण होता है, और से से यदि माध्यम का, माध्यम से अलगाव का पता चलता है, दूर के भाव का पता चलता है, तो वो अपादान कारक होता है। मैं पेंसिल से लिखता हूँ, यहाँ मैं पेंसिल से लिखता हूँ, ये पेंसिल से लिखने का, और वह मैं घोड़े से गिरा, एक में अलगाव है और एक में क्या है, साधन। इस तरीके से हमने देखा कि कारक क्या होते हैं। फ्रेंड्स, कारक बहुत जगह यूज होते हैं व्याकरण में, और खासकर तत्पुरुष समास तो बिना कारक के समझा ही नहीं जा सकता। तो हमारा एक छोटा सा प्रयास था कि हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कारक को लेके जो भी आपका डर और कंफ्यूजन था वो हम दूर करें, और हमें उम्मीद है हम इसमें सफल भी हुए होंगे। आप हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हम फेसबुक, Twitter और Telegram पर भी हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.